अग्या फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक अलग सी चीज लेके आई हूं बच्चों के मिटन्स मिट्स भी बोलते हैं हम इसको आज मैं आपको यह बनाने जो सिखाने वाली हूं बहुत ही आसान होते हैं और बहुत ही क्यूट यह बच्चों के लिए तो इसका टुटोरियल शुरू करती हूं मैं आज आज आपके लिए तो इसके लिए मैंने क्या किया कि 11 नंबर की मैंने सलाइया ली और उसमें मैंने 37 पंदे मैंने कास्ट आउन कर दिये है 37 पंदे डाले और 6 सलाइयों का मैंने 1 सीधा और एक करने के बाद अब इससे आगे हम चाह करेंगे एक फंदा हमने बुना धागा आगे किया एक जोड़ा मारा धागा आगे किया फिर जोड़ा मारा धागा आगे किया जोड़ा मारा पूरी रोह हम इस तरह ही बुनते जाएंगे जोड़ा मारा धागा आगे किया जोड़ा मारा धागा आगे किया जोड़ा मारा धागा आगे किया जोड़ा मारा एंड तक हो इस तरह ही बुंते जाना है ये ribbon insertion वाली रो है इसमें हम या ribbon डाल सकते हैं या icon डाल बनाके आप डाल सकते हो जोडा मारा धागा आगे किया फिर जोडा मारा तो पूरी हमसलाई जो है वो इस तरह बनेंगे फिर सर्पीट करते हूं कि 37 सुन्दे मैंने डाले थे और एक सिधे एक उर्टे का बॉर्डर 6 स्लाईया डाली सात्वी स्लाई में मैंने ये जो इंसर्शन वाली रो है रिबन इंसर्शन वाली वो बना रही हूं अब ये खत्म होगी अधागा आगे किया और फिर हमने जोडा मार दिया अब हम क्या करेंगे इसके बाद यह स्लाई बुनने के बाद अब हम 9 नंबर की स्लाईया चेंज करेंगे ये 11 नंबर की सलाईयों पर बॉर्डर बुना अब इसके बाद 9 नंबर की सलाई लगा रही हूँ और पूरी जो रो है वो मैं उल्टी बुनूंगी ये मैंने पूरी सलाई जो है वो उल्टी बुन दी अब यहाँ पर ये देखिए अब आगे हम सिंपल बुनेंगे स्टॉकिंग स्टिच में अब इस तरह ये देखिए बटन होल जो है वो सॉरी रीबन इंसर्शन वाली जो रो है वो ऐसे डली है और ऐसे ये छेद बन गए है इसमें आप यह डोरी डाल सकते हैं या रीबन डाल सकते हैं अब थोड़ा सा हम प्लेन प्लेन बुनेंगे एक स्लाइसी दी एक उल्टी तो एक उल्टी मैंने नौ नमबर से बुन दी अब यहां पर हमने स्लाइयां भी चेंज कर दी हैं अब मैं इसको स्टॉकिंग स्टिच में माने एक स्लाइसी दी एक स्लाइय उल्टी बुनूंगी तो वो मैं यहां से लेके उपर तक जब तीन इंच हो जाएगा फिर मैं वहां तक बुनके फिर उसके बाद हम इसको जो मितन की शेप है जो जैसे देखिए यह वाली शेप है जो यह घटाई है यह हम स्टार्ट करेंगे तो यहां से यहां तक यह मैं तीन इंच बुनूंगी फिर आपको मैं दिखाऊंगी आप मैंने थोड़ा सा प्लेन प्लेन बुनना है एक स्लाइसी दी और एक उल्टी तो वो मैं बुनके फिर आपको दिखाऊंगी तो देखिए friends यह मैंने 3 इंच जो है वो बुन दिया है यहां से लेके यहां तक यह 3 इंच इसकी total length होगी है मिटन की आप इसके आगे हम shape देंगे तो shape देने के लिए हम क्या करेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे एक जोडा मारेंगे फिर 13 फंदे हम सीधे बुनेंगे एक दो तीम चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और यह 13 तेरा फंदे सीधे बुनने के बाद सिर्फ हम एक जोडा मारेंगे back से फंदों को लेके यह इस तरह से इस तरह से एक जोड़ा और मारेंगे फिर से हम रपीट करेंगे इसी को कि एक फंदा हम सीधा बुनेंगे यह एक फंदा सीधा बुना एक जोडा मारा फिर 13 फंदे फिर से बुनेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, तेरा फंदे बुनने के बाद यह दिखिए यह तेरा फंदे बुन दिये फिर हम एक जोड़ा बैक से मारेंगे यह इस थारह से और, लास्ट का फंदा हम फिर सीधा बुन देंगे तो, यह शेप वाली जो है वह फर्स्ट रों हमने डाल दी पहली सिलाई डाल दी फिर जो दूसरी सिलाई है और हर और्टनेट जो रों है वह हम प्लेन उल्टी बुनेंगे यह दूसरी स्लाइड आ रही हूं मैं शेप वाली यह हमने उल्टी प्लेन भुननी है इसमें हमने कोई फंदा नहीं खटाना है यह मैंने दूसरी स्लाइड वह उल्टी बुन दी अब फिर से तीसरी स्लाइड में फिर से हम फंदे घटाएंगे तो इसमें फिर से वैसे बुनेंगे पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे फिर एक जोड़ा मार देंगे और ग्यारा फंदे फिर हम प्लेन सीधे बुनेंगे पहले 13 बुने थे अब 11 बुनेंगे 3,4,5,6,7,8,9,10,11 11 फंदे हमने सीधे बुने फिर हम एक जोड़ा इस तरह से बैक से मार देंगे फिर वैसे रपीट करेंगे एक फंदा सीधा बुना एक जोड़ा मारा फिर 11 फंदे हमने प्लें सीधे बुन दिये तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, फिर तीन फंदे बचे, तो एक जोड़ा हम बैक से मार देंगे, और एक फंदा हम सिधा बुन देंगे, फिर हम उल्टी स्लाइप लेने से बुन देंगे, यह चौति स्लाइप वाली डल रही है, टोटल साथ स्लाइप में हम छे, जो इसकी मिटन की शेप है, वो हम कंप्लीट कर देंगे, तो यह चौति स्लाइप जैसे मैंने बोला हर आल्टरनेट रो जो है हमने सीधी उल्टी बुनते जाना है, उसमें हमने कोई फंदे नहीं घटानी है, तो यह मैं चौति जो रो है वो बुन रही हूँ, यह चौति स्लाइप बुन दी मैंने, अब हम पांच्वी स्लाइप बुनेंगे, पांच्वी स्लाइप में, एक सीधा बुनेंगे, एक जोड़ा मारेंगे, और फिर नौ फंदे हमने प्लेन सीधे बुनने हैं, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, नौ फंदे सीधे बुनने के बाद, एक फिर हम बैक से इस तरहां जोड़ा मार देंगे, फिर रुपीट करेंगे, एक सीधा बुना, एक जोड़ा फ्रंट से मारा, फिर नौ फंदे सीधे प्लेन बुने, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और ये नौ, और फिर एक जोड़ा हमने इस तरहां बैक से मार दिया, इस तरहां और लास्ट का फंदा सीधा बुन दिया, तो ये हमारी पांचवी स्लाइडल गी, अब छटी स्लाइड जोड़ा फिर हम प्लेन उल्टी बुन देंगे, करी मार हम उल्टी स्लाइड़ा जोड़ा हम है, आपांच mobilize, मार फिर हमें इस प्लेदर, सबस्ट Pra Sabbath घो फित्प एक जोड़ा हvidia खित्पा के झाघडले हमने, तो ये छटी स्लाइड डाल दी, अब सात्मी स्लाई में हम फिर फंदे जो है वो घटाएंगे शेप देने के लिए, ये आखरी स्लाई है शेप देने के एक फंदा बुना, एक जोडा मारा, फिर सात फंदे जो है वो प्लेन सीधे बुन दीए, तीन, चार, पांच, छे, सात, फिर हमने एक बैक से जोडा मार दिया, फिर से रिपीट करेंगे एक फंदा सीधा बुना, एक फ्रंट से जोडा मारा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात, सात फंदे बुने, फिर एक बैक से जोडा मार दिया, और लास्ट का फंदा हमने फिर सीधा बुन दिया, तो ये सात सलाईयों में जो है, वो मिटन की शेप कंप्लीट होगी, अब इसके बाद हम सारे फंदे जो है, वो कास्ट आफ कर देंगे, वो कास्ट तो यह सारे फंदे मैंने कास्ट आफ कर दिये अब हम इसके बाद इसको सिलने का काम करेंगे तो मैं इसको फिर यहां से सिलूँगी और फिर यहां से यहां तक सिलूँगी तो इस तरह फिर शेप बन जाएगी और जो यह हमने बटन वाली रिबन इंसर्शन वाली रो डाली है इसमें मैं फिर इस तरह ये डोरी जो बना के आपको मैंने बनाना सिखाई थी ये डोरी बना के इसमें डाल दोंगी ये डोरी जो है वो आई कॉर्ड है दो फंदों वाली और इसको मैंने 12 इंच लंबा भुना है और वो मैं पर रोक के फिर इसमें और ये सिल्के आपको दिख तो देखिए फ्रंची हमारे मिटन्स जो है वो त्यार होगी है बनके बहुत क्यूट हैं बच्चों के हाथों को गरम रखने के लिए बहुत अच्छे हैं ये तो ये मैंने जो आपको बताया था यहां से सलाईयां तक मैंने ये सारा सिल दिया था और फिर ये आई-कॉर्ड ड बनाईये और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में लिखिए तब तक मैं मिलती हूँ कुछ नहीं चीज लेके अगली वीडियो में और जाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना और शेयर करना मेरी वीडियो को ना भूलें थैंक्यू मेरी मच्च व झाल